हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस लर्निंग प्लेटफॉर्म BSc Biowallah में। स्टूडेंट, प्रीवियस क्लास में हमने हर्बल पॉलिटिक्स के बारे में बात किया। आज इस लेक्चर में हम लोग हर्बल साल्व या बॉम्ब के बारे में आपके साथ डिस्कशन करेंगे। यहाँ पे एल लगा है तो एल ये साइलेंट है, बॉम्ब बाल्म नहीं, इसको बॉम्ब पढ़ेंगे, ठीक है, बॉम्ब, ठीक, बाल्म नहीं पढ़ेंगे, इसको बाम पढ़ेंगे क्योंकि इसमें एल साइलेंट है। तो हर्बल साल्व या फिर बॉम्ब क्या होता है, आज इसी के बारे में हम आपके साथ डिस्कशन करेंगे, जो कि दो नंबर में क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। तो एक छोटा सा टॉपिक है, दस से पाँच मिनट का टॉपिक होगा। इसमें आपको बताएंगे कि हर्बल बाम क्या होता है, ठीक। तो प्रीवियस क्लास से मैंने बताया था कि हर्बल पाउल्टिस, जो हर्बल पाउल्टिस होता है उसमें क्या होता है कि मैंने बताया कि हर मेडिसिनल प्लांट होता है और उसमें क्या होता है कि ऑयल मिलाया जाता है और उससे से एक पेस्ट तैयार किया जाता है जो कि आपके घावों पे, बर्न पे, इन्फेक्शन पे उसको अप्लाइड किया जाता है, उसको लगाया जाता है। तो उसी प्रकार से हर्बल बाम होता है जो कि मेडिसिनल प्लांट से क्या किया जाता है, ऑब्टेन किया जाता है, ठीक। यानी कि यह एक प्रकार की मेडिसिन है, सेमी सॉलिड मेडिसिन है, फॉर्म है जो बॉडी पेन में उपयोग करता है। कहने का मतलब इसमें क्या होता है कि हर्बल प्लांट को लिया जाता है, उसको ड्राइड किया जाता है, फिर उसको क्या किया जाता है, उसको नेचुरल ऑयल में, नेचुरल ऑयल यानी कि प्लांट से प्राप्त ऑयल जो होते हैं उसको नेचुरल ऑयल कहते हैं, उसको या फिर वी बैग्स में उसको मिक्स करके साल्व बनाते हैं। कहने का मतलब प्लांट पार्ट को, ठीक है, प्लांट के पार्ट को लिया जाता है, उसके साथ, ठीक, प्लांट पार्ट के साथ नेचुरल ऑयल या फिर बीज वैक्स, मधुमक्खी के जो वैक्स होते हैं, शहद होता है, उसको लिया जाता है, उसके साथ मिक्स किया जाता है, मिलाया जाता है उसके साथ, यानी कि ऑयल या फिर बीज वैक्स को मिलाया जाता है। इसमें वाटर नहीं मिलाया जाता है क्योंकि इसको जो बॉम होता है, हर्बल साल्व बाम है, इसको कई वर्ष तक आप स्टोर कर सकते हैं। इसमें आप डिफरेंट ऑयल यूज कर सकते हैं, जैसे आलमंड ऑयल, बादाम का ऑयल, कोकोनट का ऑयल, पिपरमिंट का ऑयल, जोजोबा का ऑयल और ऑलिव का ऑयल। तो डिफरेंट ऑयल आप यूज कर सकते हैं, बट आप इस पर वाटर नहीं यूज कर सकते। वाटर यूज क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि आप इसको कई साल तक स्टोर करना चाहेंगे, ठीक है। तो जो आपका हर्बल पाउल्टिस जो प्रीवियस क्लास था उसमें वाटर तो आप मिला सकते थे, लेकिन जो ये हर्बल साल बाम है इसमें आप नहीं मिला सकते, ठीक। तो हर्बल साल बाम क्या है आपको समझ में आया कि मेडिसिनल प्लांट से जो कि प्राप्त किया जाता है मेडिसिन को, उसको ड्राइड किया जाता है, सुखाया जाता है, देन उसको मिक्स्ड किया जाता है, यानी कि उसको थोड़े थोड़े पाउडर के फॉर्म में चेंज करके उसको ऑयल के साथ या फिर बीज वैक्स के साथ मिला करके तैयार किया जा, किया जाता है एक बाम, यानी कि आप कह सकते हैं कि पेस्ट बनाया जाता है, ठीक। आप बॉम देखे होंगे जैसे आयोडेक्स, ठीक है, ये बॉम देखे होंगे, यानी कि जो कि पेन में कहीं आपको दर्द है, बुखार है, तो वहाँ पर उसको अप्लाइड किया जाता है। तो उसी प्रकार का होता है, तो उसमें ऑयल मिला दिया जाता है, यानी कि इस बॉम में ऑयल होता है और मेडिसिनल प्लांट होता है। तो डिफरेंट जो कि डिफरेंट प्रॉब्लम, जैसे स्किन में प्रॉब्लम, सिर्फ हेडेक है आपको, कहीं इंसेक्ट बाइट, कहीं काट लिया हो कोई इंसेक्ट, चेस्ट कंजक्शन, ठीक है, तो इन जैसे प्रॉब्लम में उसका उपयोग लोग करते हैं। तो आइए इसी बात को लैंग्वेज के माध्यम से समझ लेते हैं। हर्बल साल्व बाम में क्या होता है, तो herbal salve balm are medicinal medicinal solid ointment ointment and used externally to relief relief body pain. तो ये एक प्रकार का हर्बल जो बाम है, ये एक प्रकार का सेमी सॉलिड प्रोडक्ट है या फिर मटेरियल है जो एक्सटर्नली यानी कि बाहर, कोई आपको बाहर से चोट लगी हो, यानी कि आपको कहीं गिर गए हो, आपको चोट लग गया हो, यानी कि चोट अंदर हो लेकिन दर्द कर रहा हो, जिसको बोलते हैं कि आपको धूस लग गई हो, ठीक है। और साथ ही साथ ऐसे जगह लगा सकते हैं आपकी इंटरनल, अंदर के प्रॉब्लम में आप उसको यूज नहीं कर सकते, केवल बाहर नहीं, एक्सटर्नल प्रॉब्लम, जैसे आपको कहीं घाव लग गया हो, कहीं कट लग गया हो, कहीं आपको झुलस गया हो, तो उन जैसे प्रॉब्लम पे आप अप्लाई कर सकते हैं, लगा सकते हैं, ठीक है। जो साल बाम होता है mixed by mixed by dried medicinal herb, ठीक है, जिसको मेडिसिनल हर्ब कहने का मतलब ऐसे प्लांट से मिलाते हैं जो मेडिसिन के तौर पे हर्ब हो, ठीक है, यानी कि हर्बेसियस प्लांट जो मेडिसिन के लिए इंपॉर्टेंट उसको, और नेचुरल ऑयल।
या फिर बीज वैक्स के साथ उसको मिक्स्ड करते हैं, जिसमें वाटर नहीं लेंगे, वाटर की मात्रा उसमें नहीं होगी, क्योंकि आप उसको कई साल तक स्टोर करना चाहेंगे। जो ऑयल होता है वो कई साल तक स्टोरिंग में काम करता है। जो ऑयल है वो बाम या फिर साल बनाने में उपयोग करते हैं। वो बहुत सारे ऑयल है, जैसे आलमंड ऑयल, कोकोनट ऑयल, बादाम का तेल, कोकोनट का तेल, पिपरमिंट का तेल, जोजोबा का तेल और ओलिव का तेल। तो बहुत सारे ऑयल हैं जो उपयोग किए जाते हैं। बात समझ, अब आगे समझते हैं इसका क्या यूज है। तो जो साल्व या बाम ऑयल है इसको एक्सटर्नली यूज किया जाता है, जैसे स्किन पे कहीं चोट लग गई हो, कहीं कट लग गई हो, कहीं गिर गए हो आप, चोट आ गई हो लेकिन पता नहीं चल रहा हो, अंदर दर्द कर रहा हो, ठीक है, तो इन जैसे प्रॉब्लम है। एरिटोना के, erythema, chest congestion, insect bite, sore throat, headache जैसे डिफरेंट प्रॉब्लम में आप इसका अप्लाई कर सकते हैं, इसका उपयोग कर सकते हैं। तो ये रहा हर्बल साल्व या herbal massage, sorry herbal balm के बारे में। नेक्स्ट लेक्चर में आपका हमारे साथ डिस्कशन होगा सपोसिटरीज के बारे में। सपोसिटरीज क्या होता है इसका डिस्कशन हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे सपोसिटरीज के बारे में। अगर आपके कोई डाउट, कोई क्वेरीज, कोई क्वेश्चंस हैं तो आप हमसे अपने डाउट, क्वेरीज, क्वेश्चन को पूछ सकते हैं। मिलते हैं अगले लेक्चर में सपोसिटरीज के साथ। सपोसिटरीज एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। अगर आप इसका पीडीएफ नोट चाहते हैं तो पीडीएफ नोट्स अवेलेबल है हमारे टेलीग्राम चैनल पे, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं और अपने बीएसबी जो सेमेस्टर का एग्ज़ाम है उसको आप और ही आसान बना सकते हैं। अगर आपको बीएससी फोर्थ सेमेस्टर का इम्पोर्टेंट क्वेश्चन चाहिए तो हमारे टेलीग्राम चैनल पे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन के साथ साथ गेस पेपर भी अपलोड है, आप उसको देख करके अपने तैयारी को और मजबूत कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपको मैंने पेपर भी अपलोड कर दिया है बीएससी फोर्थ सेमेस्टर का, अगर आपको पेपर चाहिए तो आप बायो मतलब व्हाट्सएप के थ्रू पेपर को प्राप्त कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगले लेक्चर में सपोसिटरीज के साथ।